नमस्कार, बहुत स्वागत आपका। आप देख रहे हैं The News और आपके साथ मैं हूं सृष्टि मिश्रा। देखिए, यहां पर acharya pramod krishnam जी जो है Congress के वरिष्ठ नेता हैं और हमेशा ही पार्टी लाइन से हटकर बयानबाजी देने के लिए सुर्खियों में छाए। अब इन्हें लग रहा है कि mk स्टालिन और ए राजा, देखिए एक डीएमके के हैं और एक mk स्टालिन जो है वो बेटे हैं। अब देखिए यहाँ पर तमिलनाडु के मुख्यमंत्री के बेटे और ए राजा के बयान जैसे सामने आ रहे सनातन धर्म को लेकर। अब acharya pramod krishnam का बड़ा बयान आ गया है, एक्स पर पोस्ट किया है जो पूर्व में Twitter था। लिख रहे हैं इंडिया को ये लोग टाइटैनिक बना देंगे। इस वक्त की ब्रेकिंग न्यूज, टाइटैनिक जो कि इंग्लैंड से अमेरिका जाते वक्त बीच में आइसबर्ग से टकराने से अटलांटिक महासागर में समा गया था। टाइटैनिक किसको पता नहीं है, नए नए ये जहाज निकले थे, पानी के जहाज इतने भव्य बड़े, अरबपति गए थे वहां दुनिया के। और देखिए वो टाइटैनिक महासागर में डूब गया केवल एक छोटी सी गलती के लिए, जब टाइटैनिक टकरा गए रात में। अब ये देखिए टाइटैनिक का रात में यूं टकराना और कितना बड़ा भूचाल लेकर आया। और यहां पर यही बात mk स्टालिन के बेटे और यहां पर Udhayanidhi Stalin और ए राजा करते नजर आ रहे हैं, जिसको acharya pramod krishnam ने अपनी समझ से, अपनी सूझबूझ से ये कंपेयर किया कि ये दोनों मिलकर india alliance को, गठबंधन को टाइटैनिक बना देंगे। तो क्या Congress को भी ऐसा लग रहा है कि टाइटैनिक बनने जा रही है? ये पूरा गठबंधन का देखिए हिसाब समझिए, हिसाब किताब तो यही लग रहा है कि डूबने जा रही है गठबंधन जो अपने आप को इंडिया करार देती है, I N D I A. अब देखिए यहां पर उन्होंने अपने एक्स पोस्ट पर लिखा है, ए राजा और स्टालिन इंडिया को टाइटैनिक बना देंगे। देखिए हमेशा पार्टी लाइन से हटकर बयान देते हैं। मैं आपको एक बार दोनों नेताओं के बयान को याद करा दूं। स्टालिन ने कहा मलेरिया, डेंगू सनातन धर्म है, इसका विरोध होना चाहिए, इसको समाप्त करना चाहिए। और अब देखिए आ जाते हैं ए राजा, डीएमके के एक और नेता है ए राजा, उन्होंने कहा कि mk स्टालिन तो अपने बयानों के वक्त काफी नम्रता से उन्होंने ये बयान दिया, मतलब सनातन धर्म को मलेरिया, डेंगू और समाप्त कर देना चाहिए। ए राजा के हिसाब से वो नम्रता है। सुन लीजिए कितनी बेहुदगी वाली बात ये बयानबाजी दी है इन नेताओं ने, और जनता इस पर भारी आक्रोश में है। टीवी डिबेट्स में संग्राम छिड़ा हुआ है। ए राजा ने देखिए क्या कहा, एचआईवी और कुष्ठ रोग जैसे है हिंदू धर्म, मतलब सनातन धर्म, ये कहा है ए राजा ने, डीएमके के एक और नेता है। देखिए आपको डीएमके का हिसाब किताब दर्शकों यहां समझ में आ गया होगा कि पूरी डीएमके किस आधार पर बनी हुई है, आपने ये देख लिया होगा। डीएमके का आधार ही ये है और डीएमके इसी तरीके से राजनीति करके उभरी हुई पार्टी दिखाई दे रही है। इसके साथ मैं आपको बता दूं, डीएमके को कुछ वोट्स मिल तो जाएंगे, लेकिन आप बहुसंख्यक के धर्म के साथ ऐसे बयानबाजी देके टिक नहीं पाएंगे, ये जनता का कहना है। देखिए पचासी परसेंट जनता का यह कहना है कि I N D I A गठबंधन को इससे तगड़ा झटका लगेगा। वहीं कुछ जनता ये मान रही है कि कोई फर्क नहीं पड़ेगा, जो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है ऐसा जनता कह रही है, तो वो वो जनता होगी जो ऐसे पार्टियों का समर्थन करती होगी। लेकिन बहुसंख्यक कि आप सनातन धर्म के बारे में ऐसा नहीं कह सकते, आपको कोई राइट नहीं है। वैसे भी संविधान के दो के तहत धाराएं लग चुकी हैं दोनों नेताओं पर और यहाँ पर यूपी में केस दर्ज हो गया है। एक तो priyank kharge हमेशा सनातन को लेकर बकवास करते नजर आते हैं, एक priyank kharge mallikarjun kharge के बेटे और एक तमिलनाडु के मुख्यमंत्री mk स्टालिन के बेटे Udhayanidhi Stalin. अब तीसरा नंबर सामने आ गया है यहाँ पर ए राजा का। देखिए कितनी होड़ मची है। acharya pramod krishnam ठीक कहते थे, यहाँ जनता लिख रही है acharya pramod krishnam जो हैं वो ठीक कहते हैं कि इन नेताओं को सनातन धर्म के अपमान करने का ठेका मिला हुआ है, ये जल्द समाप्त हो जाएंगे। वैसे भी acharya pramod krishnam ने कह दिया था कि पार्टी के कुछ बड़े नेता इस धर्म को नहीं मानते, कुछ बड़े नेता भगवा से चिढ़ते हैं, कुछ बड़े नेता टीका से चिढ़ते हैं, तिलक से चिढ़ते हैं। और देखिए यहाँ पर किसी भी तरीके से भारतीय संस्कृति में आपने देखा होगा कहीं भी आप जाओ स्वागत होता है तो माथे पर तिलक लगाया जाता है। ये हमारे सनातन धर्म की पहचान है और इसी सनातन धर्म की पहचान को कुछ नेता बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं। प्रमोद कृष्णम ने कई बार कहा है। प्रमोद कृष्णम को भी उतनी बड़ी जगह क्यों नहीं मिल पा रही है Congress में? क्योंकि उनको पार्टी लाइन साइडलाइन करती है उनके वस्त्र के कारण। वैसे भी प्रमोद कृष्णम अपने वस्त्र पर कई ऐसे बयान दे दिए हैं कि मेरा भगवा जो रंग है, जो ड्रेस मैं पहनता हूं, उसकी वजह से आला कमान मुझसे चिढ़ती है और आला कमान को कुछ बातें पसंद नहीं आती है। यानी कि कुछ ऐसे नेता हैं जिनको भगवा से चिढ़ है, कुछ ऐसे नेता हैं जिनको तिलक से चिढ़ है, कुछ ऐसे नेता हैं जिनको सनातन धर्म से चिढ़ है। अब मैं आपको बता दूं, तमिलनाडु की राजनीति इसी आधार पर टिकी हुई है। डीएमके इसी आधार पर राजनीति करने वाली पार्टी नजर आती है, बनी हुई पार्टी है, आधारी वो है। और अब देखिए यहां पर इन्होंने कह दिया था, ए राजा का बेहद बेहुदा बयान कह लीजिए, उन्होंने कहा था कि किस तरीके से एचआईवी और कुष्ठ रोग जैसा है, और उन्होंने तो नम्रता से बात की, ऐसा है सनातन धर्म। इसके साथ मैं आपको बता दूं, ए राजा ने तो डिबेट का चैलेंज दे दिया है। उन्होंने कहा भीमराव अंबेडकर की बात पर मैं डिबेट करना चाहूंगा। पीएम Narendra Modi पर हमला बोला। उन्होंने कहा अगर उन्होंने सनातन धर्म का पालन किया होता तो वो विदेश नहीं जा पाते, क्योंकि एक अच्छे हिंदू को समुद्र नहीं पार करना चाहिए। ये देखिए कैसे बयान लेकर आ रहे हैं, एक अच्छा हिंदू समुद्र पार ना करे, मतलब देश के विकास के लिए यहाँ पर Narendra Modi समुद्र पार करते जा रहे हैं तो इन्हें दिक्कत हो रही है। इसके साथ मैं आपको बता दूं, यहाँ इन्होंने कहा कि सनातन धर्म पर amit shah और पीएम Modi को मैं चुनौती देता हूं। ये बात अपने नेता की इजाजत से मैं बोलता हूं, मतलब mk स्टालिन उनके इजाजत से ये बात कह रहे हैं। तुम दिल्ली में एक करोड़ लोगों को जमा करो, शंकराचार्य को लेकर आओ, धनुष बाण और दरांती जो भी तुम्हारे पास है वो लेकर आओ, वहां डिबेट के साथ लेकर आओ, मैं वहां अंबेडकर पेरियार द्वारा लिखी गई पुस्तकों को लेकर आऊंगा, फिर हम डिबेट करेंगे। तो देखिए ये जो ये mk स्टालिन के बेटे जैसे जो लोग हैं, ए राजा जैसे लोग हैं, डीएमके पार्टी के समर्थक, इनके हिसाब से इन्हीं को जानकारी नहीं है, मतलब पीएम Modi और Narendra Modi और amit shah सनातन धर्म को नहीं जानते हैं। ये डिबेट के लिए तैयार हैं कि मैं अंबेडकर और पेरियार की बात पर रहूंगा, Sanatana dharma को ये नेता नहीं मानते हैं, मान रहे होते तो इन्होंने समुद्र पार नहीं किया होता। ये देखिए काफी बेतुका बयान सामने आ रहा है और इन नेताओं के बयान की वजह से इंडिया गठबंधन को टाइटैनिक बोला गया है आचार्य प्रमोद कृष्णम के द्वारा। टाइटैनिक जो कि डूब गया था और अभी अभी उसको उसके अवशेष देखने जो लोग गए वो भी अरबपति थे, वो भी डूब गए। अब देखिए टाइटैनिक के अवशेष को देखने वाले भी डूब गए और यहाँ पर टाइटैनिक से तुलना की जा रही है पूरे गठबंधन को। तो क्या वाकई इस गठबंधन के डूबने के कगार पर आचार्य प्रमोद कृष्णम ने यह कह दिया? देखने वाली बात होगी, बहुत बड़ा बयान है टाइटैनिक कहना, यानी कि आचार्य प्रमोद कृष्णम को पता है Sanatana dharma का अपमान करके ये नेता गर्त में गिरेंगे और इनका आगे कोई लेखा जोखा तैयार नहीं हो पाएगा, क्योंकि यदि इनके बोल ऐसे बिगड़े रहें Sanatana dharma को लेकर, बहुसंख्यक के धर्म को लेकर, तो आने वाले समय में दिन नहीं लगेंगे, इनकी लुटिया डूब जाएगी और लुटिया डूबने की कवायद वैसे भी तेज हो गई है। तो देखिए यहाँ पर पूरा मैंने आपको बयान सुना दिया, बता दिया विस्तार से, टाइटैनिक बोल दिया गया है। देखने वाली बात होगी इस पर किस तरीके से इंडिया गठबंधन के नेता एक्शन लेते नजर आते हैं। बने रहिए, शुक्रिया।